हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज फिर हम अपने UGC NET library science की तैयारी करेंगे, यानी कि UGC NET library science की तैयारी करेंगे। और library साइंस में क्या है, आज का टॉपिक क्या है, database, यानी कि database की बात करेंगे। और database में किसकी बात कर रहे हैं, bibliography, numerics, full text and multimedia में open Access Database. यानी कि आज का टॉपिक क्या है आपका, database. और database में क्या होता है, bibliographic, numeric, full text, multimedia and open access, open access database. सीधे सीधे अगर database की कहानी आपको समझ में आ गई तो ये तो आपको मैंने कराया भी है, यानी बिब्लियोग्राफी पढ़ाया, न्यूमेरिक्स भी कराया, फुल टेक्स्ट भी कराया, मल्टीमीडिया भी कराया, और ये सारे के सारे आपका टॉपिक एक तरह से कवर करने वाली बात है, यानी कि बार बार उस चीज़ की बात करें। सबसे पहले आता है database क्या होता है, यानी कि database होता क्या है, यानी कि database. आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछूं आज, आपने आ, जैसे पुराने समय में क्या होता था कि लोग जो होते थे वो क्या करते थे, अपने फसल को काटने के बाद, जैसे गेहूं की फसल है उनसे काटा, कुछ जो था हिस्सा अपने घर में रख लेते, यानी कि एक तरह का क्या कर लिया, एकत्र कर लिया, डाटा को एकत्र कर लिया, यानी कि उन्होंने क्या करा, एक इकट्ठा कर लिया, यानी भंडारण कर लिया। वैसे ही उसी का थोड़ा सा रिलेटेड क्या है, उसी से जुड़ता हुआ क्या है आपका database है। यानी कि database क्या होता है, एक तरह से सारी सूचनाओं का, यानी कि सूचनाओं का पूर्ण क्या है, भंडारण है, वो क्या कहलाता है, database. यानी कि ये है आपका कमरा, ठीक है, और यहाँ पर एक सूचना, दो सूचना, यानी कि एक तरह से डाटा ही क्या है, यानी कि first data, second data, third data, fourth data, five data, इस तरह से मान के चलते हैं पचास डाटा इस यानी कि कमरे में इकट्ठे हो गए। और ये क्या है, यानी कि ये जो डाटा है, हर डाटा अलग अलग चीज़ों के बारे में, यानी कि अलग अलग चीज़ों को रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी कि पहला डाटा क्या कर रहा है, ए को रिप्रेजेंट कर रहा है, दूसरा क्या कर रहा है, बी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यानी कि database क्या होता है, एक database क्या है, एक तरह का इंफॉर्मेशन सिस्टम है जो बताता है हमें कि डाटा से, यानी कि database क्या है, पूरा का पूरा, यानी कि पूर्ण पूर्ण क्या है, एक तरह से पूर्ण सूचना का भंडारण है, यानी कि डाटा का भंडारण है, यानी कि जिसके बदौलत हमें क्या मिलता है, ज्ञान की प्राप्ति होती है। यानी कि database क्या है आपका पूर्ण भंडारण, जिसे क्या कहेंगे, पूर्ण भंडारण। यानी कि जैसे मान के चलते हैं आपका कंप्यूटर के फॉर्म में तो आपका आ, बहुत सारी चीज़ें आती है, जैसे कि आपका मान के चलिए, जैसे अभी मैंने बताया ये क्या है, कमरा है, इसके अंदर सारे के सारे डाटा स्टोर है। अब मान के चलिए मुझे इस डाटा में से थर्टी फोर नंबर का डाटा चाहिए, तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, इस डाटा को एक्सेस करूँगा, यानी कि इस डाटा को क्या करूँगा, एक्सेस करूँगा। जैसे आपके मान के चलते हैं कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर एक आपका डाटा बेस है, क्या है, डाटा बेस है। अब उस कंप्यूटर से आप क्या कर रहे हो, आपने मान के चलिए आपके पेपर की एक आ, बुक है, उससे आपने निकालना शुरू करा, यानी कि चौंतीस नंबर की क्या है, बुक है। अब उसे क्या निकाला, यानी कि उसे निकाला तो क्या करा, वो जो यानी कि उस डाटा, यानी database कहाँ है, कंप्यूटर में, और कंप्यूटर की आपकी हार्ड ड्राइव में, तो database में से आपने क्या करा, एक डाटा निकाला, यानी कि database से डाटा निकलता है, ठीक है, ठीक है, और डाटा से ही database बनता है, यानी कि bunches of all data is called database. सीधे सीधे ये कहो कि जो कम जो डाटा होता है, यानी या फिर collection of all data is called database. और database क्या होते हैं, जो एक तरह से एक टाइप है किस चीज़ का, डाटा को स्टोर करने का। यानी कि ये मैंने बताया ना, ये जो चीज़ सीधे सीधे ये है कि कमरे, एक कमरे में पचास आदमी है और पचासों के पास अलग ज्ञान है, यानी कि और उन पचासों को क्या कर रहे हैं, आपने एक कमरे में कर लिया कैद, ठीक है, एक कमरे में क्या कर लिया, एक कैद कर लो या फिर इकट्ठा करके रख लो। और फिर क्या है, जैसे आपको मान के चलिए कि बाहर से क्या कोई, यानी कि कमरे के बाहर से आवाज़ आती है कि इस चीज़ की सूचना चाहिए, तो क्या है कि ये आदमी इस चीज़ की सूचना देगा, तो वही क्या है डाटा। यानी कि database क्या होता है, एक यानी कि वह स्थान या वह भंडारण जिसके बदौलत क्या होते हैं, डाटा को स्टोर करा जाता है और वह एक तरह का database कहलाता है, ठीक है। यानी कि ये आपको समझ में आ गई। अब था आपका टॉपिक क्या है, आगे के टॉपिक आपको बता देता हूँ मैं। आगे का टॉपिक था बिब्लियोग्राफी। भाई बिब्लियोग्राफी क्या है ये आपको सबको पता है, इसे मैं दोबारा कराऊंगा नहीं कि बिब्लियोग्राफी बिब्लियोग्राफी सीधे के सीधे database की कहानी समझिए और database की कहानी में ही ये आपको ऐड करते चल जाना है database की, ठीक है। नेक्स्ट क्या है आपका न्यूमेरिक्स। न्यूमेरिक्स क्या है, न्यूमेरिक्स में आपको डाटा की कहानी आपको पता होनी चाहिए। देखो न्यूमेरिक्स क्या होते हैं, जीरो टू नाइन ये जो गणना होती है, यानी कि दस नंबर, सीधे के सीधे दस नंबर जो है, दस अंक, सॉरी अंक बोल रहा हूँ, नंबर बोल रहा हूँ, अंक जो है, यानी कि zero one two three 4 5 6 7 8 9। ये क्या है आपको सबको पता होगा, कोई भी जो है जो इसकी बदौलत यानी कि ये 10 नंबरों के बदौलत क्या होते हैं, किसी भी गणना को, किसी भी चीज़ को जोड़ा घटाया और इसके द्वारा बनते हैं। यानी कि न्यूमेरिक्स उस संख्या, उस डाटा को कहते हैं जिसमें क्या होते हैं, जिस डाटा में यानी कि जिस डाटा में अंकों का यानी कि गणितीय अंक का क्या होता है, यूज़ होता है। जैसे कि 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो उसे क्या कहते हैं, डाटा। यानी कि न्यूमेरिकल डाटा। एक तरह से आपने जब पढ़ा होगा सबसे शुरुआत में डाटा, डाटा नॉलेज विजडम वाली कहानी में आपको बताया था किसके बारे में, न्यूमेरिकल डाटा। तो न्यूमेरिकल डाटा वही डाटा है जो आपका 1 2 3 4 5 6 7 8 9 पर टिकता है, और वही न्यूमेरिकल क्या होता है, और इसका क्या होता है एक डाटा। आपने, आपने कम, एक चीज़ सीखी, कंप्यूटर का चलता है जीरो वन पर, जीरो वन पर चलता है, जीरो वन पर, यानी कि ये क्या है एक तरह का, और जीरो वन से पूरी की पूरी कहानी उसकी चलती चल जाती है। अगर मैं आपसे कहूँ कि इसका 522 का बाइनरी निकालो तो आप किस पे चलोगे, zero one zero one zero one इस तरह के चलोगे, और यही क्या है हमारा कंप्यूटर सिस्टम चलता है। तो यानी कि न्यूमेरिकल्स भी समझ में आ गई, यानी कि न्यूमेरिक्स समझ में आ गई। अब न्यूमेरिक्स के बाद आती है फुल टेक्स्ट। भैया फुल टेक्स्ट क्या है, यानी कि फुल टेक्स्ट भी वही कहानी है। फुल टेक्स्ट में आता है, देखो फुल टेक्स्ट भी आपको मैंने बताया था, यानी कि सीधे सीधे आपको पहली वीडियो देख लेनी है और आपको पहली वीडियो में सारी चीज़ें समझ में आएंगी, न्यूमेरिक्स भी समझ में आएगा, फुल टेक्स्ट भी समझ में आएगा। फुल टेक्स्ट वो होता है जिसमें क्या होता है सारे के सारे, यानी कि ए से लेकर टू जेड, बड़े भी और छोटे भी, यानी कि क्या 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 टेक्स्ट क्या है, फुल टेक्स्ट डाटा वो होता है जिसमें क्या होता है अक्षरों का, यानी कि अक्षरों के माध्यम से हम क्या करते हैं किसी भी डाटा को प्रेजेंट करते हैं और किसी भी सूचना को प्रेजेंट करते हैं, यानी किसी भी डाटा से हम सूचना अक्षरों के माध्यम से प्राप्त करते हैं, वह क्या कहलाती है हमारी फुल टेक्स्ट गणना कहला, सॉरी फुल टेक्स्ट डाटा कहलाती है। और उसी को हम database में लेके चलें या एक डाटा को, और इसी का क्या करते हैं यानी A B C D E F G H I J L M N O P Q R S T U V W X Y Z, यानी कि 26 के 26 अक्षरों एक साथ बांध के रख दो, वो क्या हो गया database. ठीक है, तो यहाँ तक की कहानी समझ में आ गई, यानी कि database की कहानी आपको समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं आपका क्या, यानी कि मल्टी, मल्टी मीडिया। अब मल्टीमीडिया में क्या है, मल्टीमीडिया क्या होता है, यानी कि मल्टी, यानी कि जो आपका क्या है ऑडियो भी है, वीडियो भी है, और क्या है यानी कि ध्वनि और वह संदेश, सॉरी ध्वनि और चलचित्र, ध्वनि और चलचित्र का एक पूर्ण रूप जिसके माध्यम से क्या है, मल्टी यानी कि संचार, यानी कि एक तरह से जो मल्टीमीडिया हो गया है उसमें काम आता है, जिसमें क्या है, सभी चीज़ों का उपयोग हो रहा है। जैसे कि आपका मान के चलते हैं मल्टीमीडिया क्या है, मल्टीमीडिया database जो आपका है, या फिर मल्टीमीडिया, पहले तो मल्टीमीडिया आपको समझना पड़ेगा, फिर लेके चलेंगे database पे। यानी कि मल्टीमीडिया क्या है, बहुमाध्यम जिसे कहते हैं, एक तरह से बहुमाध्यम में तो कहेंगे, आ, हाँ बहुमाध्यम कहेंगे। तो बहुमाध्यम कहेंगे तो बहुमाध्यम में क्या होता है, इसमें क्या होता है, जिसमें ध्वनि, चित्र, फिल्म आदि का, जैसे कि मान के चलिए एक होता है ऑडियो, खाली क्या रेडियो आ वाली कहानी चल रही है, एक में क्या है वीडियो, कोई साउंड नहीं है, खाली वीडियो वीडियो चल रही है। एक होता है ऑडियो वीडियो, तो ये क्या है, यानी कि ये क्या है, एक तरह का मल्टीमीडिया है। और इसी को क्या कर दे, एक साथ हम क्या कर दें, चला दें, यानी कि ये आपका क्या है, मल्टीमीडिया। यानी कि मल्टीमीडिया में एग्जाम्पल बहुत सारे हो जाएंगे, वीडियो हो जाएगी, ऑडियो क्लिप हो जाएगी, फोटोग्राफी हो जाएगी, आपका क्या हो जाएगा, एक आपने सीधे सीधे आपने देखो नोकिया ग्यारह सौ का नाम सुना है, सब ने सुना होगा, कोई भी ऐसा नहीं होगा नोकिया ग्यारह सौ का नाम नहीं सुना हो, ग्यारह सौ, ठीक है। अब नोकिया एक्सप्रेस म्यूजिक का नाम सुना है, सब ने सुना होगा, एक्सप्रेस म्यूजिक। तो ये क्या है, यानी कि ये क्या था, फीचर फ़ोन था, और ये क्या था, मल्टीमीडिया फ़ोन था। इसमें क्या करते थे आप, पिक्चर भी देख सकते थे, इसमें आप फ़ोटो भी खींच सकते थे, इसमें क्या कर सकते थे आप, वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते थे, इसमें क्या कर सकते थे, इंटरनेट को भी यूज़ कर सकते थे। यानी कि एक वह संसा, यानी कि एक वह माध्यम जिसके बदौलत हम सारी चीज़ों का उपयोग कर सकते हैं, उसे कहते हैं मल्टीमीडिया, ठीक है। यानी कि वह संचार का माध्यम, वह माध्यम यानी कि मल्टीमीडिया को क्या कहेंगे, संचार का माध्यम में तो कहेंगे संचार का माध्यम जिसमें हम क्या करें, सारे संचारों को एक साथ उपयोग करते हैं, उसे क्या कहते हैं, मल्टीमीडिया। अब आपका क्या है टॉपिक है आगे, open Access Database, यानी कि open Access Database क्या होता है, यानी कि open Access Database वह database होता है जिसमें हम किसी भी टाइम, यानी कि twenty four into seven into three sixty degree, three sixty days हम कभी भी उसे यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए हमें ना शुल्क देना पड़ता है, ना किसी की परमिशन लेनी पड़ती है, और वह हम कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं, उसे कहते हैं open Access Database. यानी कि open Access Database में जैसे आपका मान के चलिए, जैसे कि आपका क्या है, गवर्नमेंट की साइटें हैं, तो गवर्नमेंट की साइटें क्या है, ओपन एक्सेस यूज़ कर सकते हो। यानी कि open Access Database वह database होता है जिसको यूज़ करने के लिए हमें मुफ्त, पहली बात तो मुफ्त होता है, ओपनली प्रोवाइड हो जाता है, किसी भी शुल्क को अदा नहीं करना पड़ता, किसी के क्या है एक तरह से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं, और वह एक मुफ्त एक तरह से आपको प्रोवाइड करा जाता है। उस database को क्या कहते हैं, open Access database. जैसे आपकी बहुत सारी क्या है साइट है, वहाँ पर क्या है, जैसे इग्नू की है, वर्धमान यूनिवर्सिटी है, या बहुत सारी यूनिवर्सिटी है, क्या है उस पर स्टडी मटेरियल फ्री मिलता है, तो वो क्या है open Access Database का फॉर्म में आएगा। ठीक है, तो ये समझ में आ गया open Access Database, और ये आपको क्लियर हो गया होगा। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें। Thank you.